बेगूसराय में तेज रफ्तार बाइक सवार ने सड़क पर टहल रही एक महिला को ठोकर मार दी है, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। घटना डंडारी थाना क्षेत्र के विशनपुर गांव की है। बताया जाता है कि विद्यानंद रजा की पत्नी रतन देवी और दस बजे खाना खाकर घर के पास सड़क पर टहल रही थी, तभी गांव के ही एक मोटरसाइकिल सवार ने उसे धक्का मार दिया, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। घटना के बाद पुलिस ने गांव के ही बाइक सवार निरंजन कुमार को बाइक के साथ हिरासत में लेकर के छानबीन में जुट गई है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल बेगूसराय भेज दिया है। घटना के बाद परिजनों में कोहराम मच गया है और सभी का रो रो कर बुरा हाल है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज कटिहार पहुंचे हैं और बाघमारा में कटाव क्षेत्र का निरीक्षण करेंगे। मुख्यमंत्री के साथ जल संसाधन मंत्री संजय झा मौजूद रहे। सी एम नीतीश गंगा नदी में हो रहे कटाव का एरियल सर्वे कर रहे हैं और इसके बाद मुख्यमंत्री बाघमारा में कटाव का निरीक्षण करेंगे। तो राज्य में उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू करने और स्थानीयता मुद्दे को लागू करने को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आठ दिसंबर से जोहार खतियानी यात्रा पर निकलेंगे और पहले चरण में मुख्यमंत्री पलामू प्रमंडल का दौरा कर सकेंगे करेंगे और आठ दिसंबर को सी एम हेमंत सोरेन गढ़वा में जनसभा करेंगे। इसके बाद सड़क मार्ग से गढ़वा से डाल्टनगंज आएंगे और जिसके बाद आठ दिसंबर को मोदीनगर परिसदन में विश्राम करेंगे और नौ दिसंबर को पलामू जिला में चल रहे चिकित्सक विकासात्मक कार्यों की समीक्षा करेंगे। साथ ही शहर के शिवाजी मैदान में जोहार खतियानी जनसभा को संबोधित करेंगे। मुख्यमंत्री के आगमन को लेकर उपायुक्त डोडे और एस पी चंदन सिन्हा, नगर आयुक्त समेत जे एम एम जिलाध्यक्ष ने शिवाजी मैदान स्थित कार्यक्रम स्थल का दौरा किया और तैयारियों को लेकर आवश्यक दिशा निर्देश दिए। jharkhand में लचर बिजली व्यवस्था को लेकर के राज्य सरकार को जिम्मेदार ठहरा रही बी जे पी ने jharkhand ऊर्जा विकास विभाग निगम लिमिटेड के मुख्यालय के सामने जमकर प्रदर्शन किया है। इस दौरान बी जे पी ने सूबे के लचर बिजली की हालात के लिए राज्य सरकार को पूरी तरह से जिम्मेदार ठहराया है। jharkhand की राजधानी रांची में मदर प्लांट के नाम से जाने वाली एच ई सी अब बंदी की कगार पर है। करीब तीन हजार कामगारों को पिछले तेरह महीने से वेतन नहीं मिला है, जिसको लेकर कामगारों की हड़ताल जारी है। लगातार वो लोग एस सी मुख्यालय गेट में समक्ष धरना दे रहे हैं और ए टी सी के सी एम डी भी एक दिन मुख्यालय पहुंचे, जहां बातचीत भी हुई, लेकिन वार्ता असफल रही। भारी उद्योग मंत्रालय को भी आ, कई बार पत्र लिखे गए, लेकिन एच ई सी पुनर्जीवित हो पाएगा ये कह पाना मुश्किल है। पटना के पोस्टर पार्क में पेड़ में लटका हुआ युवक का शव मिला है। शव मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई। संभावना जताई जा रही है कि हत्या कर युवक का शव लटका दिया गया है। पाकुड़ में भी बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की पुण्यतिथि पर कांग्रेसियों ने शहर के अंबेडकर चौक पर बाबा साहब की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनका नमन किया। इस दौरान दर्जनों कार्यकर्ताओं ने हाथों में झंडा लेकर उपस्थित थे।
अररिया में फरबीजगंज के एक स्कूल में दीवार गिरने से एक मजदूर की मौत हो गई है। इस घटना में तीन मजदूरों को चोटें आई है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि मिस्त्री और मजदूर की ओर से खिड़की लगाने का कार्य किया जा रहा था। इसी दौरान दीवार गिरने से मजदूर की दबकर मौत हो गई है। फरबीजगंज पुलिस मामले की जांच कर रही है। बेगूसराय में दो दिसंबर को जी डी कॉलेज में पत्नी की परीक्षा दिलवाने आए पति का अपहरण कर लिया गया, जिसका शव बरामद किया गया है। परिजनों ने पत्नी के ससुराल वालों पर हत्या का आरोप लगाया है। दरअसल रतनपुर थाना क्षेत्र के जी डी कॉलेज में दो दिसंबर को बलहा गांव के नीतीश कुमार अपनी पत्नी को परीक्षा दिलाने आया था और पत्नी को परीक्षा हॉल में भेजने के बाद वह गायब हो गया। परीक्षा देकर जब पत्नी बाहर निकली तो अपने पति को नहीं देखी, जिसके बाद खोजबीन करने के बाद रतनपुर थाना में अपने सौतेले भाई, चाचा और ससुराल वालों पर अपहरण करने का प्राथमिकी दर्ज कराई थी। पुलिस शव की पहचान होने के बाद कानूनी कार्रवाई में जुट गई है। केंद्रीय और राज्य सरकार टी बी जैसी बीमारी की रोकथाम के लिए जागरूकता अभियान भी चला रही है और इसके साथ ही बीमारी की समुचित इलाज की भी व्यवस्था भी कर रही है। कर्नाटक के टी बी उन्मूलन मिशन की ओर से बेतिया के चनपटिया, सिकटा के साथ कई गांवों में जागरूकता अभियान चलाया गया और ग्रामीणों को टी बी जैसी बीमारी के बारे में जानकारी दी गई। संस्था के मनोज कुमार ने कहा कि अप्रवासी मजदूरों और गरीब तबके के लोगों के बीच इस बीमारी के बारे में जानकारी दी है और उन्होंने कहा कि सरकार की ओर से इस बीमारी की रोकथाम के लिए लगातार कार्यक्रम किया जा रहा है, लोगों को जागरूक किया जा रहा है। पटना में खगौल मार्ग पर टमटम पड़ाव के पास कल देर रात गैस सप्लाई के लिए बिछाई गई पाइप से धुआं निकलने से हड़कंप मच गया। फायर ब्रिगेड की पहली गाड़ी वहां पर पहुंची है, उसके बाद गेल के अधिकारी पहुंचे और मामले की जांच की और जांच अधिकारियों ने कहा कि जांच की जा रही है और जांच आज फिर से विशेष टीम पहुंच करके जांच करेगी। और हालांकि गेल अधिकारी पाइप लीक की घटना से इनकार कर रहे हैं। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर अभी भी मौजूद है। तो मुंगेर में पुलिस ने हथियार तस्करों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। कासिम बाजार थाने में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए चार हथियार तस्करों को गिरफ्तार कर लिया है। तस्करों के पास से भारी मात्रा में हथियार, मोबाइल और स्कूटी बरामद हुआ है। गिरफ्तार हथियार तस्करों ने पूछताछ में बताया कि वह bihar के कई जिलों में हथियार सप्लाई करता था। एस पी जगुनाथ रेड्डी जला रेड्डी ने बताया कि यह पूरा एक सिंडिकेट है जो मुंगेर सहित अन्य जिलों में भी हथियार की सप्लाई करता है। वैशाली के महनार में तीन लोगों की संदिग्ध मौत को लेकर बी जे पी ने प्रदर्शन किया है। बी जे पी के वरिष्ठ नेता दिलीप कुमार सिंह के नेतृत्व में महनार के मदन चौक पर प्रदर्शन किया और सी एम का पुतला फूंका। हालांकि महनार पुलिस प्रशासन ने उसे रोक दिया है और इस धक्का मुक्की में दिलीप सिंह गिर गया, जिसे घायल हो गए। बक्सर में संविधान निर्माता बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की आदमकद प्रतिमा को असामाजिक तत्वों ने निशाना बनाया है। सोमवार की देर रात असामाजिक तत्वों ने स्टेशन रोड में अंबेडकर चौक पर स्थित बाबा साहब की प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया और इनकी जानकारी मिलते ही लोगों की भीड़ जमा हो गई और रोड जाम कर दिया। सूचना मिलते ही सदर एस डी एम धीरेन्द्र मिश्रा और डी एस पी गोरखराम सहित पुलिस मौके पर पहुंचे। बहुजन समाज पार्टी और भीम आर्मी के नेताओं को शांत कराया। सदर एस डी एम धीरेन्द्र कुमार मिश्रा ने बताया कि भीमराव अंबेडकर के कार्यक्रम होने वाले हैं और उस कार्यक्रम में कई कोई परेशानी ना हो, इसके लिए प्रशासन पूरी तरह से तैयार है। वहीं जिला परिषद सदस्य रिंकू यादव ने भी जांच की मांग की है और कहा कि यह पहली घटना नहीं है। प्रदेश भीम आर्मी के अध्यक्ष अनिल कुमार ने बताया कि तत्काल मूर्ति को ठीक कर कार्यक्रम को किया जाएगा। नवादा के रजौली समय के जांच चौकी पर भारी मात्रा में शराब बरामद किया गया है। पुलिस ने jharkhand की ओर से पेट्रोल टैंकर से भरी मात्रा भारी मात्रा में शराब बरामद किया है और उत्पाद विभाग की ओर से बरामद शराब की कीमत पंद्रह लाख की बताई जा रही है। तो केंद्र और राज्य सरकार टी बी जैसी बीमारी की रोकथाम के लिए जागरूकता अभियान चला रही है। तो सुपौल में बाइक सवार ने साइकिल सवार को ठोकर मार दी है, जिसमें बाइक सवार और साइकिल सवार दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। बताया जा रहा है कि गंभीर रूप से घायल साइकिल सवार तेलवा निवासी नूर इस्लाम को बेहतर इलाज के लिए डी एम सी एच में भेजा गया है, जहां रास्ते में ही उसकी मौत हो गई है। इधर बाइक सवार का भी हालत नाजुक बताई जा रही है, जिसका इलाज निजी क्लिनिक में चल रहा है। शेरघाटी अनुमंडल के, के डोभी चेक पोस्ट पर तैनात उत्पाद विभाग के निरीक्षक दीपक कुमार सिंह के गुप्त सूचना मिलने पर अपने नेतृत्व में दल बल के साथ ट्रक पकड़ने के लिए रवाना हुए। दीपक कुमार सिंह ने शेरघाटी इमामगंज रोड होते हुए ट्रक की तलाश में डोभी गया रोड एन एच तिरासी दोमुहान बोधगया के तकरीबन पाँच सौ गज पीछे नो एंट्री में लगे एक मिनी ट्रक आइसर गाड़ी को शक के आधार पर जांच पड़ताल किया और जांच पड़ताल में ट्रक पर लोड वॉल पुट्टी के बारे बोरे से ढके हुए दो सौ तैंतालीस कार्टून विदेशी शराब बरामद किया। भागलपुर में अंबेडकर भवन में बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुण्यतिथि के अवसर पर पुनर्निर्माण दिवस के रूप में मनाया जा रहा है और इसको लेकर के कार्यक्रम का आयोजन भी किया गया, जिसमें जिलाधिकारी सुब्रत सेन और जिले के कई पदाधिकारियों के द्वारा बाबा भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। वहीं बाबा भीमराव अंबेडकर के बताए गए रास्ते पर चलने और देश को आगे बढ़ने को लेकर के उनके द्वारा जो भी कार्य किए गए हैं उनको याद किया गया। तो हाजीपुर वैशाली जिला के विदुपुर थाना क्षेत्र में अलग अलग जगहों से तकरीबन पैंतीस बकरी की चोरी हो जाने से सनसनी फैल गई है, जिसकी राशि दो लाख रुपए के करीब बताया जा रहा है। स्कॉर्पियो पर आए आठ से दस लोगों ने कहा कि शराब के धंधेबाजों को पकड़ने आए हैं और साथ में खाली बुलेरो से बकरी लेकर चले गए। विगत एक महीने से आए दिन शराब के धंधेबाजों के नाम पर बकरी चोरी की घटनाएं हो रही है। बीते रात्रि में अमेर और नवानगर पंचायत में बकरी चोरी की घटना हुई थी। अमेर गांव के चौकीदार यदुनंदन भगत के टोला में दो स्कॉर्पियो पर सवार लगभग एक दर्जन युवक पहुंचे और बोले कि हम शराब की जांच करने आए हैं और जबरन लोगों के घर को खुलवा करके तलाशी लेने शुरू कर दी और वहां रखी हुई सारी बकरियों को अपने साथ ले गए।
बोधगया में संविधान निर्माता का महापरिनिर्वाण निर्वाण दिवस मनाया जा रहा है और महाबोधि बुद्ध बुद्ध bihar के विभिन्न बौद्ध मठों की ओर से बौद्ध धर्म का प्रचार बौद्ध भिक्षुओं और श्रद्धालुओं की ओर से किया जा रहा है। बाबा साहब अम्बेडकर की तस्वीरों के साथ पंचशील झंडे हाथों में लेकर शांति पदयात्रा निकाली गई है। बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में हजारों लोग सड़क पर उतरे हैं। तो वहीं शीतकालीन सत्र को लेकर के सलाहकार समिति की बैठक आयोजित की गई। विधानसभा स्पीकर अवध बिहारी चौधरी की अध्यक्षता में इस बैठक का आयोजन किया गया और अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी ने कहा कि नियम के अनुसार विधानसभा सदस्यों द्वारा पूछे गए हर सवाल का जवाब सदन के माध्यम से दिया जाएगा। पक्ष और विपक्ष के सकारात्मक सवाल जवाब से जनता के विषयों पर सरकार द्वारा कार्य होगा।